दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल UNIQ medicine, जिस पर हम दवाइयों के बारे में नई नई जानकारी लेकर आते हैं। तो गाइस, आज की इस वीडियो में आप मेरे हाथ में इस मेडिसिन को देखकर समझ गए होंगे कि आज हम किसके बारे में बात करने वाले हैं। तो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करेंगे माउथ अल्सर के लिए एक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, एक बहुत अच्छा पेस्ट है माउथ अल्सर के लिए। तो इसके बारे में हम बात करेंगे गाइस, जिसको ट्राई एमसोलिन कहा जाता है। तो गाइज, ये medicine triamcinolone acetonide viscous paste के नाम से आती है और यहाँ इसका नाम है टेस। तो टेस पाँच ग्राम की पैक में है, जो कि कॉमन माउथ अल्सर के लिए यूज की जाने वाली मेडिसिन है। तो गाइज, ये जो मेडिसिन है, ये जब किसी को मुंह के अल्सर हो जाते हैं, यानी मुंह में छाले हो जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पैक पर देख भी सकते हैं, तो किसी के मुंह के अंदर छाले, जैसे होठ के अंदर छाले हो जाते हैं, मुंह की साइड में दीवारों पर छाले हो जाते हैं, जीभ में छाले हो जाते हैं, तो इसके ट्रीटमेंट के लिए काफी असरदार होता है, बहुत अच्छी मेडिसिन है दोस्तों। तो इसको ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा जनरली ये प्रिस्क्राइब की जाती है और अगर आप इसको नॉर्मल भी यूज करना चाहते हैं तो आप इसको यूज कर सकते हैं। गाइज, ये शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, तो आपको डॉक्टर की सलाह से यूज करना चाहिए और डॉक्टर की सलाह से आप यूज करते हैं तो आपको बेनिफिट्स और भी ज्यादा मिल जाते हैं। दोस्तों, इसके अंदर ट्राईएमसिनोलोन एसीटोनाइड इंडियन फार्माकोपिया के according one percent weight by weight की फॉर्म में है और इसको पेस्ट के फॉर्म में बनाया गया है ताकि इसको यूज करने में आसानी हो। गाइज, ये मेडिसिन क्या है कि जब किसी को मुंह के अल्सर होते हैं तो मुंह के अल्सर होने का रीजन अलग-अलग हो सकता है। जो कॉमन होता है वो किसी भी व्यक्ति को या किसी पेशेंट को जब पेट की गर्मी होती है, यानी वो कुछ बहुत ज्यादा तला भुना खाते हैं, बहुत ज्यादा मसालेदार खाते हैं और इसके साथ ही जब किसी को पेट में गैस बनती है और गैस लगातार बनती है तो उस कंडीशन में मुंह के अल्सर हो जाते हैं। और दोस्तों, इसके साथ ही जो ऐसे बंदे होते हैं जो पानी कम पीते हैं उनमें भी मुंह के अल्सर देखे जाते हैं। तो इस तरह से ये समस्याएं हो जाती हैं। तो गाइज, इस तरह की जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं इनको ट्रीटमेंट करने के लिए ये ट्राईएमसिलोन मेडिसिन काफी असरदार होती है। अब इसको कैसे यूज करना है इसके बारे में समझ लेते हैं। तो गाइज, इसको यूज करने का तरीका ये है कि इसको बेड टाइम पर आपको जो है इसको पेस्ट को लेकर अपने मुंह में उंगली से अच्छी तरह से लगा लें और दिन में एक से दो बार भी इसका यूज करें तो इससे क्या है, आप जल्दी जल्दी ठीक हो जाते हैं। और इस मेडिसिन को एक सही टेम्परेचर पर रखें और टाइटली क्लोज करके रखें, बच्चों की पहुंच से दूर रखें। दोस्तों, बात करें इसकी कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो इसको बनाने वाली कंपनी ट्रॉइका फार्मास्यूटिकल्स है और इसका एमआरपी एट्टी फाइव रुपीज़ है। तो एट्टी फाइव रुपीज़ यानी कि पिचासी रुपए में आप इसको मेडिकल स्टोर से ले आते हैं। दोस्तों, इसकी एक्सपायरी अगस्त 2023 की है, तो काफ़ी लंबे समय तक इसकी एक्सपायरी है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज, ये इस मेडिसिन की बेसिक इंफॉर्मेशन हुई। अब थोड़ा सा समझ लेते हैं कि इसके साथ आपको क्या सेफ्टी टिप्स रखने हैं, क्या ध्यान रखना है। तो दोस्तों, जब भी आप इस तरह का मेडिकेशन करते हैं आपको ध्यान रखना है कि तली भुनी मसालेदार, मिर्च मसालेदार चीज़ें आपको नहीं खानी है, बहुत हल्का फुल्का मिर्च मसाला यूज़ करना है। साथ ही आपको पानी ज़्यादा पीना है और इसके साथ सपोर्टिव मेडिकेशन के तौर पर आप बीकासूल कैप्सूल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज बीकासूल कैप्सूल डेली जो है आप एक ले सकते हैं। और गाइज ये मेडिकेशन आप एक हफ्ते तक करते हैं तो आपकी जो समस्या है वो ठीक हो जाती है और आपका जो माउथ अल्सर की प्रॉब्लम है वो कम्प्लीटली क्योर हो जाती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये माउथ अल्सर की मेडिसिन का वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो से आपको जानकारी जरूर मिली होगी और आपने कुछ नया जरूर सीखा होगा। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो आगे भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके UNIQ medicine परिवार का हिस्सा बने। साथ ही वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्त और रिलेटिव्स ग्रुप में शेयर करें, जिससे उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके और वो भी इससे फायदा उठा सकें। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही है, मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक सेफ रहें, अपना ख्याल रखें दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।